नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। अपने शानदार अभिनय से दर्शकों के दिलों पर राज करने वाले शानदार अभिनेता इरफान खान साहब आज भले ही हम सबके बीच नहीं हैं, लेकिन अपनी कड़ी मेहनत और प्रतिभा की बदौलत उन्होंने दर्शकों के दिलों पर अपनी अमिट छाप छोड़ी है। बहुमुखी प्रतिभा के धनी इरफान खान साहब का जन्म 7 जनवरी 1966 को जयपुर, राजस्थान में हुआ था और उनके पिता यासीन एक कारोबारी थे। इरफान खान साहब ने अपनी उच्च शिक्षा के दौरान दिल्ली के नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में दाखिल लेने के लिए फॉर्म भरा, जहां इरफान खान साहब का चयन हुआ और यहां से पढ़ाई करने के बाद इरफान खान साहब ने मुंबई की तरफ रुख किया, अपना करियर बनाने के लिए संघर्ष करने लगे और साल 1985 में इरफान खान साहब ने अभिनय की दुनिया में कदम रखा। उन्होंने दूरदर्शन पर प्रसारित होने वाली धारावाहिक श्रीकांत से अपनी करियर की शुरुआत की और इसके बाद इरफान खान साहब ने कई मशहूर धारावाहिकों में काम किया, जिसमें भारत एक खोज, चाणक्य, चंद्रकांता, बनेगी अपनी बात, इसके साथ ही जय हनुमान जैसे टीवी सीरियलों में काम किया। और दोस्तों, साल 1988 में आई फिल्म सलाम बॉम्बे में छोटी सी भूमिका से इरफान खान साहब ने बड़े पर्दे पर कदम रखा और इसके बाद इरफान खान साहब ने कई फिल्मों में अभिनय करते नजर आए, जिसमें Paan Singh Tomar, the lunch box, Talvar, Hindi medium, Maqbool, Slumdog Millionaire, life of Pi, Mumbai Meri Jaan, Saheb Biwi और गैंगस्टर रिटर्न्स आदि शामिल हैं। इरफान खान साहब ने 23 फरवरी 1995 को अपनी मित्र सुतापा सिकंदर से शादी की और उनके दो बेटे बाबिल और आयान हैं। और इरफान खान साहब ने अपने शानदार अभिनय से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी खास पहचान बनाई है और साल 2011 में इरफान खान साहब को फिल्म जगत में उनके योगदान के लिए भारत सरकार ने पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया। बहुमुखी प्रतिभा के धनी इरफान खान साहब का 29 अप्रैल 2020 को न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर नामक बीमारी से 54 साल की उम्र में निधन हो गया। और इरफान खान साहब ने अपने पूरे फिल्मी करियर में हर तरह के किरदार निभाया है और उसे अमर भी बनाया है। फिल्म जगत में उनके सराहनीय योगदानों के लिए पूरी फिल्म इंडस्ट्री उनकी ऋणी रहेगी। और दोस्तों, आज है इरफान खान साहब का जन्मदिन, तो हम लोगों के तरफ से इरफान खान साहब को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई और वे जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।